salman khan की फिल्म tere naam को डायरेक्ट करने वाले डायरेक्टर Satish Kaushik अब इस दुनिया में नहीं रहे। Satish Kaushik का अचानक इस दुनिया को अलविदा कहना bollywood इंडस्ट्री के लिए किसी सदमे से कम नहीं है। यूं तो Satish Kaushik से जब भी मुलाकात हुई वो हमेशा मुस्कुराते नजर आए। लोग उन्हें बेस्ट कॉमेडी एक्टर भी कहते हैं तो वो मुस्कुराकर शर्मा जाते। Satish Kaushik कहते हैं कि मैं अपने नाम के साथ कॉमेडी का टैग जुड़ा देखकर ज़्यादा गंभीरता से नहीं लेता। मुझे लगता है कि एक अभिनेता अभिनेता ही रहता है। अगर वो किसी कॉमेडी का किरदार निभाता है तो उसे कॉमेडियन थोड़ी कहेंगे, वो तो सिर्फ एक अभिनेता ही होता है। दोस्तों, ऐसी प्यारी बातें करने वाले अभिनेता Satish Kaushik अब इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। वैसे तो Satish Kaushik bollywood के सितारों के साथ काफ़ी नज़दीकी रहे हैं, लेकिन उनका salman khan के साथ खास रिश्ता है। जी हाँ दोस्तों, Satish Kaushik ने salman khan का करियर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। दोस्तों, आपने salman khan की फिल्म tere naam तो ज़रूर देखी होगी, तो आपको बता दें कि ऐसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बनाने वाला कोई और नहीं बल्कि Satish Kaushik ने इस फिल्म को बनाया। उन्होंने ही salman khan की इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। फिल्म में दिखाए गए salman khan के कैरेक्टर को भी Satish Kaushik ने ही चुना था। salman khan भी Satish Kaushik के निधन से काफ़ी दुखी है, क्योंकि वो उनके साथ एक करीबी रिश्ता शेयर करते हैं। बता दें कि Satish Kaushik ने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्मों में काम किया है, लेकिन उनका यूँ अचानक दुनिया को अलविदा कहना किसी को भी यकीन नहीं हो रहा है। हर कोई यही कह रहा है कि ये एक झूठी खबर है, क्योंकि पिछले दिन ही होली के मौके पर Satish Kaushik ने अपने खास दोस्तों और परिवारों के साथ होली मनाई और खूब इंजॉय भी किया। उस दौरान की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। वहीं उनका अचानक दुनिया को अलविदा कहना हर किसी के लिए सदमे की तरह है। Satish Kaushik के निधन पर bollywood सितारे भी अपना अपना दुख जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि इस समय उनका शव दिल्ली में है, लेकिन अंतिम संस्कार उनका मुंबई में ही होगा। तो दोस्तों, Satish Kaushik की आत्मा की शांति के लिए कमेंट बॉक्स में ओम शांति ज़रूर लिखें।